नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग आपके लिए UP police SI result से रिलेटेड एक न्यू अपडेट लेकर आ चुके हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Netizen Tutor को सब्सक्राइब करें। साथ ही दोस्तों, पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो बात करेंगे UP police SI result जो है आपका कब जारी किया जा सकता है। सोर्स के अनुसार तीनों फेज़ की परीक्षा का रिजल्ट एक साथ जारी किया जाएगा। पहली फेज़ की परीक्षा 12 से 17 नवंबर पर कराई गई थी, दूसरी फेज़ की परीक्षा 20 से 25 नवंबर, साथ ही तीसरी फेज़ की परीक्षा 27 से 2 दिसंबर तक आयोजित कराई गई थी। इस बार UP police SI result जारी होते ही आपको यहाँ direct UP police SI exam date को लेकर अभी तक कोई आधिकारिक सूचना नहीं आई है, लेकिन मीडिया एक्सपर्ट्स के अनुसार परिणाम इसी माह कभी भी संभवतः 15 फरवरी 2022 तक जारी हो सकते हैं। तो दोस्तों, मीडिया एक्सपर्ट्स के मुताबिक आपके जो रिज़ल्ट हैं वो 15 फरवरी तक जारी किए जा सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। दोस्तों, UP police SI result 2021 आने के बाद सफल उम्मीदवारों को शारीरिक दक्षता परीक्षा, बाद में मेडिकल टेस्ट पास करने की ज़रूरत होगी। तो दोस्तों, आप अपने फ़िज़िकल की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि 15 फरवरी को आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। लेकिन दोस्तों, उम्मीद है कि अभी कोरोना के कारण आपके फ़िज़िकल नहीं कराए जाएंगे, आपके फ़िज़िकल वही आगे जाकर अगस्त या सितंबर में स्टार्ट होंगे। तो उस टाइम मौसम भी अच्छा होता है, तो आपके फ़िज़िकल की प्रैक्टिस और अच्छी हो जाएगी। और दोस्तों, अभी आपके फ़िज़िकल की उम्मीद ये मान लो ना के बराबर है अप्रैल जुलाई से पहले तो। साथ ही दोस्तों, बात कर लेते हैं इसमें कितनी पोस्ट आपके लिए बताई गई थी। तो जनरल में जो आपकी पोस्ट थी वो थी three thousand six hundred thirty, E W S में थी नौ सौ दो, ओ बी सी में थी दो हज़ार चार सौ सैंतीस और एस सी में थी एटीन नाइन्टी फाइव और एस टी में वन एट्टी। कुल जो पद थे आपके नाइन थाउजेंड प्लस थे। साथ ही दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कुछ एक्सपर्ट्स ने जो पुराने एग्ज़ाम पेपर्स को एनालाइज किया और फिर उसके हिसाब से आपके लिए जो कट ऑफ निकाली है, जो इस जो आपकी कट ऑफ आएगी दोस्तों वो उस आसपास इसके आसपास रहने वाली है, क्योंकि पुराने एग्ज़ाम्स में उसके हिसाब से देखते हुए और डिफ़िकल्टी लेवल को चेक करते हुए कट ऑफ बनाई है। तो जनरल के लिए जो कट ऑफ बनाई है तो वो है three thirty two plus out of four hundred. OBC के लिए जो दोस्तों है वो टू नाइन्टी से लेकर थ्री हंड्रेड के बीच में है। ईडब्ल्यूएस के लिए टू सेवेंटी टू नाइन्टी के बीच में। साथ ही दोस्तों एससी के लिए टू फिफ्टी फाइव है प्लस, जबकि एसटी के लिए टू फोर्टी प्लस। तो दोस्तों, अगर आपके इसके आसपास नंबर आ रहे हैं तो आप खुश हो सकते हैं कि आपका जो सिलेक्शन है वो पक्का है, बट आपको फिज़िकल में भी अच्छा स्कोर करना होगा, तभी आपकी जॉब पक्की होगी दोस्तों। और उम्मीद है दोस्तों अगर आपका रिटर्न क्लियर हो जाए तो आपको फिज़िकल तो क्लियर करना ही होगा, वरना तो फिर ये आपके लिए बहुत ही शर्म की बात है कि आप फिज़िकल क्लियर नहीं कर पाए। तो दोस्तों अगर आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो अपने फिज़िकल में आराम से जुट जाइए और अपने आप को झोंक दीजिए, क्योंकि दोस्तों सरकारी नौकरी आज के टाइम में कोई मजाक नहीं है, जिसके लिए कि हज़ारों लोग आप देख सकते हैं एनटीपीसी के लिए कितने लोग रोड पर उतर आए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अपडेट, और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Netizen Tutor को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.